सो हाय एवरीवन जी, क्या हाल चाल। मैं Rajan Chaudhary आज फिर से हाजिर आपके लिए नई वैकेंसीज लेकर के। मेरी हमेशा कोशिश रहती है जो भी वैकेंसीज आती हैं आप सबको मैं अपडेट करता रहता हूँ। अलग अलग सिटीज़ की अलग अलग वैकेंसीज होती हैं मेरे पास, और मेरी हमेशा कोशिश रहती है कि जो भी वैकेंसीज आती है आपको अपडेट करूं, और जो भी मेरे भाई बहन दोस्त कोई भी बेरोजगार हैं, किसी को जॉब चाहिए या जॉब चेंज करनी है, उनको कहीं ना कहीं मैं हेल्प कर पाऊं। आपको अगर लगे कि आपके मतलब की वैकेंसी है तो आप कमेंट बॉक्स के जरिए मेरे से इंफॉर्मेशन हासिल कीजिएगा, या फिर अगर आपको लगे आपके मतलब की नहीं है तो प्लीज इन वैकेंसीज को आगे शेयर भी कर दिया करो। आपके शेयर से किसी की जिंदगी बन सकती है, किसी को रोजगार मिल सकता है। एक और चीज, जो भी मैं आपको वैकेंसीज बताता हूं, ये वैकेंसीज सिर्फ एक सोशल सर्विस है। मैं इन चीजों के लिए कोई पैसा आपसे नहीं लेता हूं। मेरे नाम पर कोई आपसे पैसे मांगे तो आपने देने भी नहीं है, समझे? जो भी वैकेंसीज आपको बताता हूं, इन वैकेंसीज के लिए आपको व्हाट्सएप के जरिए बता दूंगा, टेलीग्राम के जरिए बता दूंगा, कमेंट बॉक्स के जरिए बता दूंगा, ईमेल आईडीज बता दूंगा। उन पर जाकर के आप अपना रिज्यूम, अच्छा सा रिज्यूम बना करके रखिए, उस रिज्यूम को आगे फॉरवर्ड करिए। और देखो, स्किल होना बड़ा जरूरी है, आपके अंदर स्किल होना चाहिए। जिस भी फील्ड में हो उस काम के आप माहिर होने चाहिए, आपको जॉब की कमी नहीं आएगी, ठीक है। जो भी मेरे भाई बहन दोस्त ये वीडियो देख रहे हैं, जो लोग सेटिस्फाइड हैं अपनी जॉब से, और अगर उनको लगे कि कहीं पर कोई वैकेंसी पड़ी है तो भी मुझे जरूर बता दिया करो, ताकि हम सब मिलके समाज में कुछ ऐसी हेल्प कर पाए कि किसी को मतलब बेरोजगार ना हो, सबको रोजगार मिले, सबको जॉब मिले, सबके घर में रोजी रोटी रोजगार हमेशा रहना चाहिए, किसी को कभी कोई जॉब की प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। आइए हम सब मिलके कुछ अच्छा कर, करते हैं समाज के लिए, कुछ बड़ा करते हैं, मिलजुल कर एक दूसरे की हेल्प करते हैं, किसी को बेरोजगार नहीं रहने देंगे। ये एक प्रण लेते हैं, अपने आप से प्रण लेते हैं कि जो भी मेरे को दिखेगा, जो भी आपको दिखेगा कोई ऐसा बेरोजगार व्यक्ति, हम उसकी पूरी मदद करेंगे कि उसकी हेल्प करें, उसको जॉब लगवाएं, उसको कहीं ना कहीं इंटरव्यूज कराएं, उसका कॉन्फिडेंस लेवल बिल्ड करें। कभी किसी को जिंदगी में ये नहीं कहना कि तू नहीं कर सकता, हमेशा ये कहना है कि तू कर, तेरे पीछे मैं खड़ा हूं, तू कर तो सही, आगे चल तो सही, तेरे पीछे पीछे आया मैं। बस इतनी सी जरूर कर दिया करो। एनीवेज, बातें लंबी हो जाएंगी, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज की वैकेंसीज ये रही।
तो आज की वैकेंसीज रहेंगी Parbhani की। मेरे जो भी भाई बहन दोस्त Parbhani में रहते हैं उनके लिए आज की वैकेंसीज रहेंगी Parbhani Maharashtra, ठीक है। यहाँ पर हमें एक कंपनी में एरिया मैनेजर चाहिए। आपने कम से कम ग्रेजुएशन कर रखी है और एज अ एरिया मैनेजर का आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। टाइमिंग्स और सैलरी दोनों चीज़ें इंटरव्यू के टाइम पर आपके साथ डिस्कस की जाएंगी। इसी तरह से एक कंपनी में हमें एक असिस्टेंट लाइब्रेरियन चाहिए। आ, आपने बीलिब या एमलिब कुछ ऐसा कर रखा हो, छः महीने का एज अ असिस्टेंट लाइब्रेरियन का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। टाइमिंग्स और सैलरी दोनों चीज़ें इंटरव्यू के टाइम पर आपके साथ डिस्कस की जाएंगी। इसी तरह से एक कंपनी में हमें बायोमेडिकल इंजीनियर चाहिए। एज अ बायोमेडिकल इंजीनियर आपको रेलेवेंट एक्सपीरियंस होना चाहिए। टाइमिंग सैलरी दोनों चीज़ें इंटरव्यू के टाइम पर डिस्कस करेंगे। एक कंपनी में हमें कैट ड्राफ्ट्समैन चाहिए। आपको कैट ड्राफ्टमैन की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। टाइमिंग्स नाइन टू सिक्स, सैलरी आपको पच्चीस से तीस हज़ार के आसपास पर मंथ मिल जाएगी। इसी तरह से एक कंपनी में हमें आ, एक रिसेप्शनिस्ट चाहिए और एज अ रिसेप्शनिस्ट आपको रेलेवेंट एक्सपीरियंस होना चाहिए और एज अ रिसेप्शनिस्ट जो है आपके कम्युनिकेशन स्किल्स भी अच्छे होने चाहिए। टाइमिंग सैलरी दोनों चीज़ें इंटरव्यू के टाइम पर आपके साथ डिस्कस करेंगे। एक कंपनी में हमें एक कॉर्पोरेट ट्रेनर चाहिए। एज अ कॉर्पोरेट ट्रेनर आपको दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। क्वालिफिकेशन का कोई चक्कर नहीं है, पर आपको कम से कम दो साल का एज अ कॉर्पोरेट ट्रेनर का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। टाइमिंग सैलरीज दोनों चीज़ें इंटरव्यू के टाइम पर आपके साथ डिस्कस की जाएंगी। आपको किस तरह की वैकेंसी चाहिए मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। हो सकता है कुछ ऐसा पड़ा हो तो आपको फिर मैं ज़रूर बताऊंगा। Is it? Thank you so much, be happy, take care.